आज हम देखने जा रहे हैं एक नया टॉपिक जो भी है जनरल आउपेशन एड लोकेशन एड लेयाओट अप हस्पितल कर हमने देखा दाम आप आविलिटी आउप पास्पितल फार्वर सिस्ट हमारा आज का टॉपिक जिसमें सबसे कहले मांको जर्दर आपकेशन की देखरेशन बतारे बादी हुँ तो देखरेशन इस प्रवाइड सर्विस पर प्रिमेंटिव हेल्पियर और डियोजिस ट्रिट्मेंट आफ्टर मांको जर्रल डिसकंफर्ट, अर्ली कंप्लेंट्स, सिंटम्स और नॉट और इमर्जंसी और रेफ्रल केस यह हुई हमारे डेखरेशन आप इसको समझ लेगे सबसे पहले हम बारी-बारी से कि जो महाना बहुत भारी-बारी वर्ड्स आया है उसको पहले हम समझ लेगे कि क्या उसका मीनी है जंदर आपकेशन का मंतब होता है ऐसा पेशन जो कॉमन फ्ल्यू, कॉमन फीवर और कॉमन जो फोल्ड होता है उसके लिए आया है कई बार किसी तरीके की इमर्जनसी या किसी भी स्पेशलाइज के पास रेफर करने की ज़रूरत नहीं है ऐसा पेशन जनरल उपीडी में और जनरल आउट पेशन में आराम से ठीक हो जाएगा तो यह हुई डेफिनिशन औफ जनरल आउट पेशन मतलब ऐसा पेशन जिसको कॉमन आई डाराम इस पेशन जान सब्सक्राइब आउट में आउट का वृट इहां किसी भी स्पेश्वलिस दॉक्क्टर के पास रेफर करने की ज़रूरत नहीं है अब को धार में आग आगहा ऑपार जनरल आउट की डेवीडेशन अभी में इसासरी से हमतीतते समतीते हैं यहां पर ने बहुत बरा डाइग्राम बनाया है, यह डाइग्राम है, Location and Layout of Hospital Location का मतबद क्या होता है, सबसे पहले हम यहां पर हमारे team जो मैंने short में points निकाल के दिये, आपको उसको देखेंगे, Location कैसा हो जाए है It should be near the entrance, जैसे ही हम hospital में पहुचे, तो OPD जो है, ग्राउंड प्रोर पे होनी चाहिए, यह आपको भी समझता है, जब आप hospital में जाते हैं, तो hospital में जैसे ही एंटर किया, बहाँ पर left side reception रहेगा, फिर उसके बगर से ही, cabin रहना है doctor का और उसके बगर से ही, वहाँ पर patient बैठने का इंदिजाब रहता है, तो यह हो गया, पहला point कि, it should be near the entrance, जैसे ही hospital में एंटर किये, तो near the entrance, वहाँ पर सब चीजें, जैसे की doctor का cabin, receptionist और vetting ये दिया मिलना चाहिए, ना second बोला है, decrease or minimum disturbance to inpatient, इसको समझेंगे, second point में लिका है, decrease disturbance to inpatient, इसका मत्ता भी होता रहा है, कि जो भी वहाँ पर OPD में patient आया है, उसके वहाँ पर रहने से, उसके, उसका जो number रहो आ रहा है, जो बात्चित करेगा, उससे वहाँ पर admitted patient को किसी भी तरीके का disturbance नहीं होना चाहिए, ऐसा isolated area होना चाहिए, कि वहाँ पर disturbance नहीं होना चाहिए, कि महाँ पर disturbance में हो, कम से कम वहाँ पर disturbance हो, क्योंकि कुछ patient माँ admitted भी है, बड़ा hospital है, address, add data, या fast data है, और वहाँ question तो है, ये question को disturbance नहीं होना चाहिए, इसने minimum disturbance को ध्यान लगते हो, हमाँ arrangement होनी चाहिए, now the next, बहाँ पर दो तरीके का arrangement हो सकता है, location और layout में हमको ये देखना है, location, अब pharmacy कहाँ पर होनी चाहिए, pharmacy सबसे round four, पहली होनी चाहिए, बहाँ पर दो तरीके से इस पैसे दी जाती है, या तो same window से अगर pharmacy चोती है, hospital जादा बड़ा नहीं है, तो same window से आएपीडी मतबड़ी patient को भी दे सकते हैं, दवाई आप description लेकर और OPD जो outpatient department के हैं, उनको भी provide की जा सकते हैं, लेकिन अगर hospital बड़ा है, उनके पास अच्छी space है, तो उन लोगों और दो बना देने चाहिए, दो अ जीक करेंगा prescription और एक window से OPD वाले अपने prescription को receive देनेगी, जिस वज़े से क्या होगा, overcrowding नहीं होगी, वहाँ पर फोड़ा सो फुला फुला और services, जो हमारा हमने आपने discuss किया था, वहाँ business पर चाहिए, overcrowding में चाहिए, वह सारी चीज़े बहाँ पर अब भी जाए, यह हम वहाँ पर disturbances नहीं होने चाहिए, कि पेशन इंक पेशन आइडमिटेड रहे है, वह उपड़ी वाले पेशन के सिर्फ बज़ा से वहाँ पर फोड़ा सकता है, इसका भी प्यावर में, तीज़ना हमने पोई आपे देखिया है, कि अगर उस्तुरा चोटा है, तो सेम आपेशन के लिए अलग और आपेशन के लिए अलग, इस तरीके से dispensing prescription की ही जासे किती है, अब आपने देखने जा रहे है, layout, layout पा जो पॉइंट है, यह कैसा होना चाहिए, इसका है, जैसे यह patient एंटर हुआ, तो it creates, should create a good impression, बहुत यह अच्छा impression उसे create करना चाहिए, लेकिन अगर हॉस्पिटल का अच्छा रगा, तो वो थोड़ा सा recovery उसकी होने लग दी, बही से, डॉक्टर के पास जाने की पहले ही उसको अच्छा दूरो लगता कि मैं हॉस्पिटल में तो पहुच गया हूँ, अब मेरा इलाज अच्छे से हो जाएगा, healthy environment, अच्छा impression हो जाएगी, layout पे, फिस सेकेंड बोला है, इस वाहँ पर टू विंडू का हिकता है बहुत अच्छे से होग सकता है, तो करना ही चाहिए, कैसा two window मतलब, one for receiving the prescription, एक जहेखे से prescription receipt किये जा रहे है, और दूसरे window से prescription deliver किये जा रहे, अगर ऐसा, for a specialist आपको, आपको जा पर algorithm की possible है तो आपने जरूर करना है, लेयाओ के इसमें टू विंडो जरूर फोलो करना चाहिए, one for receiving the prescription and second for the delivery of the prescription. Now next है, बहाँ पर, फार्मसी के पास में, waiting इरिया बहुत ज्यादा जरू है, हम लोग उने पिछले साथ hospital visit के साथ में फार्मसी भी की थी, तो नाप्पूर में रज़त फार्मसी है, बहाँ पे हम लोग गया थे, तो उनके यहां बहुत अच्छा meeting में ऐसा waiting इरिया है, फार्मस और waiting area होना चाहिए, now similarly, it should be clean and ventilated, हो जो waiting area है, clean होना चाहिए, ventilation होना चाहिए, पापस है होई पर, patient बिमार है, परिश्ण है, अच्छा environment प्रएड होगा, तो उसको थोड़ा सा माँ पर feel good होगा, next, reading आपर क्या क्या रख सकते हैं, कि patient थोड़ा सा पढ़े और उसका number आने द सकते हैं, जन, पक्ती हिशे स्पार रख सकते हैं, अगर बहुत ही अच्छी फार्मसी है, तो कई बार आपने देखा होगा, कि वहाँ पर LED पर कोई display चला देते हैं, जिसमें different disease के बारे के कैसा equation, surgery को रिखे, डरे रो में रहते हैं, यसे dental की surgery है, implant है, वो कैसे होते हैं, वो बीडियो चला दिया, पेशन बेडियो देख रहा है, उसका नमबर आने के बाद में अपना prescription लेकर अपना dispensy करा कर लोग चला जाएगा, यह बहुत ही अच्छा साइन है, और display picture, कई सारी चीज़ों कर यसे heart का लगा सकते है, brain का लगा सकते है, lungs का लगा सकते है, ऐसे display pictures को और सीख लेगा आपने, यह हुआ, साथ में एक common चीज़ आपे देखे होगी, newspaper तो रहता ही है, कुछ भी possible नहीं हो रहा है, practice आप newspaper तो रखी सकते है, उसके बाद में लिखा है, यह समझे होगे, आपने देखे है, next हमें देखना है, avoid overcrowding, महां को और overcrowding नहीं करनी है, patient को आपने आपने रखना है, जाधा देखाण होगी, जाधा तकली होगी, और वैसे भी, corona के वज़े से, हम दोको ने बुलाई है, कि over problem नहीं होनी चाहिए, social distancing होनी चाहिए, यह सब चीज़े भी आपर follow होनी चाहिए, now the last, और बहुत ही important point है, patient counseling advice, guiding related to health and hygiene should be provided, अगर possible हो रहा ह तो pharmacist का वहता है, कि patient counseling करें, patient counseling का बता है, patient को advice करना, कि दवा या medicine अगर ले रहा है, तो के चीज़ों का धायर रखना है, कौन सी बाते नहीं करनी है, अगर बोलाई खाना काने के पहले ही काना है, तो ज़रूर उसको follow करें, अगर बोल रहे हैं कि खाना काने के बात करना है after meal खाना, तो ज़रूर follow करें, किसी-किसी दवा में कहा जाता है, जैसे कि centra second की आप बोला गया है, कि अगर उसको आपको milk के साथ नहीं लेना है, तो यह सब चीज़ आपको बताना है, तो यह हो गया patient counseling, जिसमें advice, guidance related to health and hygiene, hygiene को आप सब को समझ गयाता है, जैसे कि अभी हम तो परोणा किली भी देख रहे है, मास्क परना है, सनिटाइस करना है, हैंड़ बाश करना है, यह साब आजाएगा hygiene के अंगर, तो यह सारी चीज़ें भी अगर provide कर भा सकते हैं, फार्मासिस के दूप, तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा, तो यह हमें आज देगा location and layout of hospital, यह जो portion of free marks के दियाएगा, जिसमें आपको general operation की decoration जिलती है, location and layout का diagram बनाना है, और उसको इसको इस तरिगे से यहाँ पर explain करना है, जब आप यह पूरा लिखेंगे, इतला आपको जाका free marks में लेगे, अब जल्दी से लेखेंगे ते हैंगी, diagram में क्या क्या चीज़े सबसे में उत्पर से स्टार्ट करते हैं, आपको imagine करना है कि होस्पिर बहुत बढ़ा है, बहुत बादा है, बहुत बनाने क्या हो रही है, और manufacturing की सासाथ महाँ पर, आपको imagine करना है, जैसे हमारे नाक्टूर में है GMC, medical hospital है, उसको imagine करना है, आपको क्या क्या हो सकता है, तो इस department में रहेगा, बहुत जादा मात्रा में लगते हैं, वो फार्मसिस्टर महाँ पर अपॉइंट कर देगे, और भरी पर खुद्ला production करेगे, कोई जुरुत नी बहार समग वालेगी, वो महिंगा भी पड़ेगा, और यहां पर कैसा होगा, बहुत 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 बहु मैंने वापस के आपकों बताया, तो हमें patients के nutences रहते हैं, patients के bedsheets रहते हैं, उनके जो भी use करने की items है, उनको sterilization करने के लिए एक special unit होता है, तो यह गो unit है, Central Strive Storage Room, और उसके बाहुत बहुत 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 अब बढ़ कि अधार च aura吃 बाती है, उसके बात हुं रहने का non-saur принाप्ति दें, अब जाएक से बात है, सिर्फ सरैल के मैं करने हुएब कि अगर बढ़ा hospital है िहना non-staurel जैसकी tablet है, capsule है कुछ और अखर formulations है, वो भी नापर formulate हो सब्सक्य है यहाँ पर अगर हम नौन स्टराइब का बोल रहे हैं तो हमको यहाँ दखता है कि यह तीनों चीज़े महीं पर होनी चाहिए यह बिल्कुल उसके उसी साइट जैसे रॉप मटरियों का सेक्शन जैसे स्टोर तो प्रोड़क बन गया और देवगा फिनिश प्रोड़क यह मैनेफरेक्शन विल्क है यह इसके रॉप मटरियों के पास करेगा यह उसका स्टोर है फिनिश प्रोड़क बन के ही हाँ आप आगया तो पास करेने जिए कैसा होगा अगर बढ़ जाएगा तो आपको यह नहीं होगा फिर्ट पर्टनर में कहते देखिये वाँ पे स्टोराइब में के लिए प्रोड़क बन के लिए लगने वाला रॉप अधिरियों उसका स्टोर पर बनने के बाद फिनिश प्रोड़क आजागा यहां का उसके बाद ही ये पैसेज इस इस पैसेज अरिया आने-जाने की जगह पे तो चाहिए ना मोमेंट के लिए पैसेज होगा उसके बाद नेक्स क्या है अब यह जो होगा अने कंचैनी वाला कोशन होगया यहां से में इसको अलग पढ़ दिया अब यहां पर है अब अब दूसका आप जो services provided by the hospital जिसमें है office area, reception, और फिरेट illegal pharmacy, library, अगर कुछ पढ़ना है, किजी को कुछ reference रगना है, IP, IPP, यह से books, अगर पैने कुछ भी मिले है तो आपर यह सारी किताबें कोने चाहिए, books, कोने चाहिए आपको पता है radio pharmaceuticals जो है यह बहुत जादा radiations release करते है, यह बहुत जादा लुक्सान करकते है, यह इसमे इसमे चलंसरी department रेदी आगिया है, अब दी रास यहां परने देहना है medical store, medical store होना चाहिए, आप सबको पता है medical store नब को है कोई, dispensary hospital जहांसे patient अपना prescription लिजाए कर इसके बाद है dispensing video, dispensing window मैंने आपको पहले ही बताया था कि वहाँ पर windows जो है रहे हो spaces होना चाहिए, जैसे मैंने आपको देखो चार window बनाए है, तो आप इना जितीजिए, मैंने आपको यहांने पहले ही बताया था कि एक windows यह वो prescription receipt मे रेका, और एक windows यह prescription जो है उसको dispense कि यह for example अगर IPDV की तो दो windows कियों पे, और similarly, दो window, IPDV की भी हम procedure करते है, जिसमे यहांने प्रस्कुर्चर उपीडी वाले देगी, और यहां सब्सकों रिसीब हुचाए थी साहिए करना, तो स्टेशे सो किया, crowding कम हो गई, और जो visitor में था, भूभी कम हो गई, Similarly, अब आज पार्टे में यहां पे sitting arrangement दिया हुआ, sitting arrangement मतलब जो patient के है, इसका अभी बहाँ पस्काव डूप window पे भीड़ है, तो वो यहां पर इतजार करेंगे, कोई, जो मैंने अभी आपको सुद्री पहले पढ़ा था, waiting area, sitting area और waiting area, same चीज, यहां पर इतजार करेगा, अ जीन के बारे में इसारी जाहिए अभी आपको यहां पर में सकते हुआ, तो यह आज आपके देखिया, location and gap of general outpatient opidium, thank you